तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत कर रहा हूं मेरे इस नए वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं Ketu की महादशा के बारे में। Ketu की महादशा के बारे में अब तक हमने प्रथम भाव और दूसरे भाव के बारे में चर्चा की है। इस वीडियो में तीसरे भाव के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर आपके लगन कुंडली में तीसरे भाव में Ketu स्थित हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। देखिए, तीसरे भाव का Ketu है तो Ketu महादशा सात वर्ष की जो होगी उसमें आप अपने व्यक्तिगत जीवन को लेकर या अपने पेशेवर जीवन को लेकर बहुत ज़्यादा जोखिम उठाने को देखेंगे। अब ये जोखिम क्या वास्तव में आपको सही डायरेक्शन में ले जाएगा या आपसे गलतियां करवाएगा जिससे आपको और ज़्यादा नुकसान होगा। ऐसी कंडीशन में आप जिस भी प्रकार का सहयोग या सपोर्ट अपेक्षित रखेंगे अपने रिलेटिव से, अपने भाई बहनों से या रिश्तेदारों से या किसी भी अन्य व्यक्ति से, उस प्रकार का सपोर्ट आपको मिलेगा नहीं। ऐसी कंडीशन में जिस भी प्रकार की आपकी जो अपेक्षाएं होंगी वो बहुत ज़्यादा होंगी, लेकिन अपेक्षित तौर पर आपको उतना सपोर्ट नहीं मिलने की वजह से आप काफ़ी ज़्यादा नकारात्मक फील करने लगेंगे, बहुत ज़्यादा डिटेच्ड फील करने लगेंगे। Ketu यहाँ पर आपको बहुत सारी यात्राएं देगा, बहुत सारे टूर देगा और हो सकता है विदेश यात्रा भी Ketu दशा के दौरान आपकी हो सकती है। लेकिन कभी-कभी आप Ketu दशा के दौरान ऐसे कार्यों के लिए जोखिम उठाने को देखेंगे जहां वास्तव में आपको जोखिम की आवश्यकता नहीं है। तो Ketu दशा के दौरान वास्तव में आपको गलत निर्णय लेने से बचना होगा और अनावश्यक जोखिम से भी बचना होगा। अनावश्यक जोखिम उठाने से आपको कोई बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है या कोई आप बहुत गलत डिसीजन ले लें जिसका आपको काफ़ी ज़्यादा आगे चलकर नुकसान हो। इसी प्रकार से आपको रिश्तों में भी काफ़ी नुकसान देखने को मिलेगा, क्योंकि इस Ketu दशा के दौरान आपके भाइयों से, आपके रिश्तेदारों से आपके काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग को लेकर दिक्कतें होंगी और मतभेद होंगे। ऐसी कंडीशन में आपको अपने फैमिली का या बाहर का कोई ऐसा पर्सन चाहिए होगा जो आपको सही तरीके से गाइड कर सके या आपको सही प्रकार से सपोर्ट कर सके। इसके साथ साथ Ketu मंगलवत चलते हैं। मंगलवत चलने की वजह से क्या यहाँ पर मंगल की राशि में Ketu हैं या फिर मंगल के साथ Ketu हैं। अगर मंगल की राशि में ही Ketu हुए या फिर मंगल के साथ Ketu स्थित हैं तो ये आपको काफ़ी आक्रामक भी बनाएगा। लेकिन अपनी आक्रामकता को आप पॉजिटिव वे में अगर यूज़ नहीं करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा समस्या बन जाएगी। क्योंकि देखिए, जो Ketu की एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम होती है और Ketu का सिर्फ धड़ ही है, उसका सिर नहीं है। तो आप वहाँ पर वास्तव में आपके लिए क्या सही है क्या गलत है इसका आइडिया नहीं लगा सकते, आप ये देख पाने में असक्षम होंगे। ऐसी कंडीशन में या तो आपको अंतर्ज्ञान हो, आपका सिक्स सेंस डेवलप हो, तभी आप ये सब कर सकते हैं। तो Ketu दशा के शुरुआत में इस बात के बहुत अधिक चांसेस हैं कि आपसे कुछ ना कुछ गलत अवश्य होगा, जिसको लेकर आप जीवन में बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होंगे और हमेशा जो आपकी गलती है वो आपको अखरती रहेगी।
Ketu यहाँ पर कौन से साइन में है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और किस ग्रह के साथ बैठे हैं, ये जिस ग्रह के साथ बैठे होंगे उसको भी खराब करेंगे, उससे संबंधित जो आपके काम होंगे वो भी काफ़ी ज़्यादा अटकेंगे। इस वजह से Ketu दशा को आपको बिना जोखिम लिए निकालना ज़्यादा उचित रहेगा। Ketu यहाँ स्थित हैं तो वास्तव में आप बहुत ज़्यादा आध्यात्म की तरफ भी झुकने वाले होंगे। अब तीसरा भाव है वो खुद के एफर्ट्स का है। ऐसी कंडीशन में Ketu की दशा अगर स्टार्ट हो चुकी है तो आप योगाभ्यास वगैरह कर सकते हैं, कुछ फिजिकल फिटनेस से जुड़े हुए काम कर सकते हैं, अपनी खुद की फिजिकल फिटनेस पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं। इसके अलावा आप अपने आप को फिजिकली बहुत ज़्यादा एक्टिव रखेंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। Ketu दशा में आपके जीवन में पर्याप्त रूप से आध्यात्मिक और धार्मिक उत्थान और विकास आपको देखने को मिलेगा। Ketu दशा में इस बात के बहुत प्रबल चांसेस हैं कि आप उच्च शिक्षा या आध्यात्मिक चिंतन या आध्यात्मिक अध्ययन की तरफ आगे बढ़ेंगे जीवन में, और जीवन की वास्तविकता आपको पता लगेगी। अब Ketu है वो एक विरक्ति वाला प्लेनेट है। विरक्ति वाला प्लेनेट होने की वजह से हो सकता है आप शुरुआत में बहुत ज़्यादा एफर्ट करें, बहुत ज़्यादा मेहनत करें जब आपकी Ketu दशा स्टार्ट हुई है, लेकिन आगे चलकर कुछ समय बाद, लगभग दो तीन साल बाद आपको ये अनुभव होने लग जाएगा कि वास्तव में जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप हार्डवर्क कर रहे हैं, वो आपके काम ही नहीं आ रहा, बल्कि वो व्यर्थ जा रहा है, या कुछ ऐसे आपने प्रयास कर दिए जो वास्तव में आपको ज़रूरत नहीं थी करने की। तो ऐसी कंडीशन में आप अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करे बिना ही वहां से निकल लेंगे। आप अपने जो जिम्मेदारियां बनती हैं उनको त्याग देंगे और एक आध्यात्मिक जीवन जीने की तरफ आगे बढ़ेंगे। ऐसी कंडीशन में आपको बहुत सारे आध्यात्मिक या धार्मिक टूर अपने जीवन में करने को मिल सकते हैं। आप जितना ज़्यादा टूर करेंगे, जितना ज़्यादा आध्यात्मिक चिंतन करेंगे, उतना ज़्यादा आपको नया आभास होगा, नया कुछ ज्ञान मिलेगा। उस ज्ञान के उपयोग से आप अपने जीवन को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर कर सकेंगे। Ketu दशा में इस बात की बहुत ही प्रबल संभावना है कि आप किसी भी ऐसे मंदिर वगैरह में जाएंगे जहां पर ज़्यादातर पूजा पाठ या तंत्र मंत्र या ज्योतिष से संबंधित कार्य होते हैं। आप अक्सर ऐसे टूर करते रहेंगे लगातार। Ketu दशा के दौरान आपका किसी दूसरे राज्य में प्रवास या किसी दूसरे देश में प्रवास होने के भी प्रबल चांसेस रहेंगे। तो Ketu दशा में अगर आपको ऐसा मौका मिलता है या आपको तीर्थ यात्रा करने का मौका मिलता है तो अवश्य ही करना चाहिए। इसके अलावा Ketu दशा में आप ये कोशिश करें कि आप अपने प्रत्येक रिश्ते को प्रोटेक्ट करें, ना कि प्रत्येक रिश्ते को बिगाड़ने की कोशिश करें। यहाँ पर Ketu कितना ज़्यादा प्रबल स्थिति में है उतना ही अधिक इस बात के चांसेस हैं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जोखिम को लेने के लिए प्रेरित कर देगा। इस वजह से कभी-कभी आप गलत समय पर गलत डायरेक्शन में जोखिम को ले जाएंगे, जिस वजह से आप खुद अपने कामों की वजह से खुद को ही नुकसान पहुंचा लेंगे। और ये नुकसान ऐसा हो सकता है जिसकी भरपाई करने में आपको बहुत ही ज़्यादा समय लग जाएगा।
तो Ketu यहाँ है तो वास्तव में प्रत्येक निर्णय को लेते समय आपको बहुत ज़्यादा सोच विचार करना पड़ेगा, समझदारी रखनी पड़ेगी। अगर आपने ब्लाइंडली कोई ऐसा फैसला कर लिया जो आपके लिए बहुत ज़्यादा घातक साबित हो सकता है तो आपको काफ़ी नुकसान होगा। Ketu दशा में आपको रिलेशनशिप में और आपको आर्थिक रूप से काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस हैं, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर Ketu कौन से साइन में है, उस भाव के जो स्वामी है तीसरे भाव के, वो कैसी स्थिति में है चार्ट में, और क्या उनका संबंध तीसरे भाव से है, क्या आपका तीसरे भाव का स्वामी कोई क्रूर ग्रह है जैसे कि सूर्य है या मंगल है। तो ऐसी कंडीशन में हम Ketu से यही अपेक्षा करेंगे कि Ketu यहाँ काफ़ी फास्ट रिजल्ट देंगे, बहुत एक्सट्रीम रिजल्ट देंगे, और जो भी रिजल्ट देंगे उनको अगर आप आत्मसात कर पाए, उनका अगर आप पॉजिटिव यूज कर पाए तो आप जीवन में बहुत आगे तक जा सकते हैं। Ketu की दशा वास्तव में आपको फिजिकल फिटनेस के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी। आपको एक मजबूत अंतर्ज्ञान या अंतर्दृष्टि मिलेगी जिससे आप अपने जीवन में बहुत कुछ बेहतर कर सकते हैं। Ketu दशा के दौरान आप जितना ज़्यादा पूजा पाठ, ध्यान, साधना में इन्वॉल्व होंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा और ये आपको काफ़ी ज़्यादा मानसिक सुकून भी प्रोवाइड करेगा। इसके साथ साथ आपको धर्म और दर्शन से संबंधित शिक्षा प्राप्त होगी, आध्यात्म का ज्ञान प्राप्त होगा और जो भी ज्ञान आपको प्राप्त होगा वो आपके खुद के एफर्ट की वजह से होगा। Ketu दशा के दौरान इस बात के बहुत ही प्रबल चांसेस हैं कि आप थोड़ा विरक्ति की तरफ चले जाएंगे, धन कमाने या आजकल का जैसे जिस प्रकार का मोहमाया वाला जीवन है वैसे जीवन में आपका इंटरेस्ट घटता चला जाएगा और Ketu दशा में आप बहुत ही ज़्यादा अकेला फील करेंगे अपने आप को। तो ऐसा भी हो सकता है कि आप अपने घर परिवार से अलग रह सकते हैं, काफ़ी समय अलग बिता सकते हैं और कुछ अलग से आपके अनुभव हो सकते हैं Ketu दशा के। Ketu दशा में आपके पास समय से परे जाकर या परलोक जैसी जो थिंकिंग है वो भी हो सकती है, या परलोक जैसी जो आपके अंदर जो एक एनर्जी आएगी वो एनर्जी आपके लिए बहुत ही एक्सट्रीमली काम करेगी। तो यहाँ पर हो सकता है कि कुछ आत्माओं से आपका कनेक्शन हो सकता है, आपको कोई ऐसे सपने आ रहे हैं, आपको देवी देवता दिखाई दे रहे हैं, या आपको तंत्र मंत्र में बहुत ज़्यादा रुचि बढ़ रही है, या आपका सिक्स सेंस बहुत ज़्यादा डेवलप होने की वजह से आप अपनी फ्यूचर की होने वाली घटनाओं को पहले ही देख पा रहे हैं या उनका अनुभव कर पा रहे हैं, ऐसा कुछ आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो Ketu की दशा सात वर्ष में आपको बहुत कुछ ज्ञान करवाएगी, आपको वास्तविक जगत का ज्ञान करवाएगी। अब डिपेंड ये भी करता है कि Ketu दशा आपको आती कब है। Ketu दशा अगर आपको बहुत ही अर्ली एज में आ जाती है तो ऐसी दशा आपको काफ़ी ज़्यादा विरक्ति की तरफ लेकर जा सकती है। Ketu की दशा अगर आपको मिड एज में आए तो ये आपके कैरियर को प्रभावित कर सकती है, आपसे कुछ गलत डिसीजन करवा सकती है जिससे आप अपने करियर में भटकाव महसूस कर सकते हैं या अपनी लाइफ की जर्नी में बहुत ज़्यादा भटकाव अनुभव कर सकते हैं। इसके साथ साथ Ketu की दशा ज़्यादातर लगभग 40 या 40 के बाद की एज में आए तो बेहतर रहता है। ऐसे कंडीशन में ये दशा अगर आपकी 40 के बाद आ रही है या 50 की एज के बाद आ रही है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए और ज़्यादा अच्छे परिणाम आप अपेक्षित रख सकेंगे Ketu से।